नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का Rajya Sabha TV में। मैं हूं आपके साथ अमृता चौरसिया। खबरों पर विस्तार से नजर डालेंगे। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत को अवसरों का देश बताया है और वैश्विक कंपनियों को विभिन्न क्षेत्रों में निवेश के लिए आमंत्रित किया है। इंडिया आइडिया समिट को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने और क्या कुछ कहा, बताएंगे आपको विस्तार से। इसके साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मणिपुर जलापूर्ति परियोजना की आधारशिला रखेंगे। साथ ही आपको बताएंगे राज्यसभा के लिए नवनिर्वाचित इकसठ सांसदों में से 45 ने कल उच्च सदन की सदस्यता ग्रहण कर ली। सभापति एम वेंकैया नायडू ने नए सदस्यों को सदन के चैम्बर में शपथ दिलाई है। इस पर देंगे विस्तार से जानकारी। इसके अलावा देश और दुनिया में कोरोना की स्थिति को लेकर क्या कुछ प्रक्रियाएं चल रही हैं, राज्यों ने कोरोना की स्थिति को लेकर क्या कुछ कदम उठाए हैं और इसके अलावा देश और दुनिया की तमाम बड़ी और अहम खबरों पर डालेंगे नजर। आइए शुरुआत करते हैं खबरों की विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत को अवसरों का देश बताते हुए वैश्विक कंपनियों को कृषि, स्वास्थ्य, ऊर्जा और बुनियादी ढांचे समेत विभिन्न क्षेत्रों में निवेश के लिए आमंत्रित किया है। इंडिया आइडिया समिट को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि अब समय आ गया है कि भारत अमेरिका भागीदारी दुनिया को कोरोना महामारी के बाद पटरी पर लाने में अहम भूमिका निभाए। आत्मनिर्भर भारत अभियान का जिक्र करते हुए प्रधानमंत्री ने कहा कि इससे भारत ही नहीं बल्कि दुनिया की समृद्धि का मार्ग प्रशस्त होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिका भारत व्यापार परिषद की ओर से आयोजित इंडिया आइडिया शिखर सम्मेलन को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संबोधित किया। वैश्विक निवेशकों को रक्षा, बीमा, स्वास्थ्य, कृषि समेत विभिन्न क्षेत्रों में निवेश का न्योता देते हुए उन्होंने कहा कि भारत में खुलेपन, अवसरों और विकल्पों का बढ़िया मेल उपलब्ध है। उन्होंने कहा कि भारत में अंतरिक्ष, सूचना प्रौद्योगिकी और बुनियादी ढांचा जैसे क्षेत्रों में निवेश के काफी अवसर हैं। उन्होंने कहा कि पिछले छह सालों में भारत ने अपनी अर्थव्यवस्था को और खोलने और सुधार आधारित बनाने की दिशा में कई प्रयास किए हैं और ये भारत में निवेश का सबसे शानदार समय है।
There is global optimism towards India. This is because India offers a perfect combination of openness, opportunities and options. India is emerging as a land of opportunity. The option to invest in India are extensive.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि कोरोना काल में चालू वित्त वर्ष के दौरान अप्रैल जुलाई के बीच भारत में अब तक 20 अरब डॉलर का एफडीआई आ चुका है। उन्होंने दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं को कोविड 19 महामारी जैसी आपातकालीन परिस्थितियों में खुद को निष्प्रभावी बनाने का मंत्र दिया। उन्होंने कहा कि वैश्विक अर्थव्यवस्था को ऐसी परिस्थितियों से बचाने के लिए घरेलू आर्थिक क्षमताओं को मजबूत करना होगा। इसी कड़ी में प्रधानमंत्री ने आत्मनिर्भर भारत अभियान को भारत ही नहीं बल्कि वैश्विक अर्थव्यवस्था की मजबूती के नजरिए से भी महत्वपूर्ण बताया।
India is contributing towards a prosperous and resilient world through the clarion call of an Atmanirbhar Bharat. And for that, we await your partnership.
प्रधानमंत्री ने भारत और अमेरिका को स्वाभाविक मित्र बताया। उन्होंने कहा कि अमेरिका भारत की मित्रता गहरी है और अब समय आ गया है कि ये भागीदारी दुनिया को महामारी के बाद पटरी पर लाने में अहम भूमिका निभाए।
Now it is time our partnership plays an important role in helping the world bounce back faster after the pandemic.
प्रधानमंत्री ने कहा कि सभी इस बात पर सहमत हैं कि दुनिया को बेहतर भविष्य की दरकार है और हम भी अपने सामूहिक प्रयासों से भविष्य को संवार सकते हैं। उन्होंने उम्मीद जताई है कि भविष्य के प्रति हमारी नीतियां निश्चित रूप से मानव केंद्रित होनी चाहिए। अखिलेश सुमन के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, Rajya Sabha TV. और इससे पहले विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि भारत और अमेरिका को वाणिज्य संबंधों में लंबित समस्याओं का समाधान करने और बड़े परिदृश्य की ओर आगे बढ़ने की जरूरत है। इंडियाज आइडियाज शिखर बैठक में ऑनलाइन संवाद सत्र के दौरान उन्होंने कहा कि दोनों देशों में वैश्विक एजेंडे को आकार देने की क्षमता है। उन्होंने कहा कि ये जरूरी है कि बड़े परिदृश्य में हम मजबूती से साथ हों। उन्होंने कहा कि भारत और अमेरिका को कारोबारी दृष्टिकोण से कुछ बड़ा सोचने की जरूरत है। साथ ही एस जयशंकर ने कहा कि भारत और अमेरिका के बीच कारोबार से भी बढ़कर एक रिश्ता है जिसे नॉलेज इनोवेशन कहा जा सकता है।
We need, we have the ability today, uh, by working together to shape the world. Uh, you know, we are working on maritime security, counter-terrorism, connectivity, how to respond in the case of Corona to pandemics, uh, even issues like climate change, the knowledge economy. So I, I think a large part of it is how do we actually, while strengthening our bilateral agenda, shape a larger agenda.
इंडिया आइडिया समिट में कल अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो ने कहा कि हिंद प्रशांत क्षेत्र में भारत अमेरिका का उभरता हुआ रक्षा साझेदार है। उन्होंने कहा कि चीन में काम कर रही कई विदेशी कंपनियों को भारत अपने यहां लाने की भी क्षमता रखता है। खासतौर पर टेलीकॉम और स्वास्थ्य क्षेत्र की उत्पादन आपूर्ति श्रृंखलाएं इसमें शामिल हैं। पॉम्पियो ने कहा कि हम दुनिया के सबसे पुराने और समृद्ध लोकतंत्र हैं। आपसी सहयोग से अंतर्राष्ट्रीय समृद्धि को आगे बढ़ाया जा सकता है। भारत ने अपनी नीतियों से अमेरिका समेत दुनिया के कई देशों का भरोसा जीता है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जी सेवन समिट का निमंत्रण दिया गया है। वहां उनके साथ अंतर्राष्ट्रीय समृद्धि नेटवर्क को आगे बढ़ाने पर चर्चा होगी।
We've also invited Prime Minister Modi to the next G7, where we'll advance the Economic Prosperity Network. It's a group of countries and organizations that we consider natural partners because we share values like democracy and transparency and the rule of law. On a similar note, India has a chance to attract global supply chains away from China and reduce its reliance on Chinese companies in areas like telecommunications and medical supplies and others. India is in this position because it has earned the trust of many nations around the world, including the United States. The United States has never been more supportive of India's security. India, too, is an important partner in a key pillar of President Trump's foreign policy, multilateralism that actually works.
America Bharat व्यापार परिषद के अध्यक्ष निशा बिस्वाल ने कहा कि मौजूदा दौर भारत अमेरिकी भागीदारी की क्षमताओं को शीर्ष तक पहुंचाने का है। कोरोना महामारी के संकट में अंतर्राष्ट्रीय और पारंपरिक गठबंधनों को परखने का वक्त है। भारत में अमेरिका के राजदूत केन जस्टर ने इंडिया आइडियाज समिट में कहा कि भारत ने दुनिया भर के 100 से अधिक देशों को फार्मास्यूटिकल्स प्रदान किए हैं।
The book that we ultimately complete will be critical to the future, not just of this region, but to the world as a whole. So I think taking the relationship to the next level really means starting to address collectively regional and global issues in addition to our bilateral agenda.
And for the U.S.-India partnership, it is a time of singular opportunity. It is a moment for this relationship to rise to its full potential.
केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि दुनिया भर के डिजिटल मंचों को नागरिकों की सूचनाओं की गोपनीयता और सुरक्षा को लेकर संप्रभु राष्ट्रों की चिंताओं के प्रति जिम्मेदार, जवाबदेह और संवेदनशील होना चाहिए। जी ट्वेंटी डिजिटल अर्थव्यवस्था मंत्री स्तरीय बैठक को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि भारत जल्द ही एक मजबूत व्यक्तिगत डेटा संरक्षण कानून लागू करेगा, जो न केवल नागरिकों से जुड़ी सूचनाओं की गोपनीयता संबंधी चिंताओं को दूर करेगा, बल्कि नवाचार और आर्थिक विकास के लिए डेटा की उपलब्धता भी सुनिश्चित करेगा। उन्होंने कहा कि कई देशों में मौजूद डिजिटल मंच विश्वसनीय और सुरक्षित होने चाहिए।
रविशंकर प्रसाद ने कोविड 19 के खिलाफ लड़ाई में मदद करने वाले भारत के डिजिटल नवाचारों को भी साझा किया। उन्होंने ये भी बताया कि कैसे डिजिटल तकनीक ने इस संकट के दौरान समाज के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों को राहत देने में सरकार की मदद की है।
We all need to acknowledge very, very importantly and significantly that digital economy must go hand in hand with data economy, because data is the important component to accelerate digital economy. Yes, we understand the issue of data innovation, of data cross-flow, but we also need to acknowledge the sovereignty over data. Who has the sovereign right over the data?
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मणिपुर जलापूर्ति परियोजना की आधारशिला रखेंगे। ये परियोजना साल 2024 तक हर घर जल के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए राज्य सरकार के ठोस प्रयासों का महत्वपूर्ण घटक है। ये परियोजना मणिपुर के 16 जिलों के दो लाख अस्सी हजार सात सौ छप्पन परिवारों को कवर कर लेगी। केंद्र ने हर घर जल के मूल मंत्र के साथ 2024 तक देश के हर ग्रामीण परिवार को सुरक्षित और पर्याप्त मात्रा में पेयजल उपलब्ध कराने के लिए जल जीवन मिशन की शुरुआत की है। इसी अभियान के तहत केंद्र ने मणिपुर को एक लाख बयालीस हजार सात सौ उनचास परिवारों वाली एक हजार एक सौ पिचासी बस्तियों को कवर करने के उद्देश्य से ताजा जल के घरेलू नल कनेक्शन यानी कि एफएचटीसी के लिए धनराशि उपलब्ध कराई है। मणिपुर सरकार ने पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास विभाग से प्राप्त धनराशि सहित वित्त पोषण के अतिरिक्त स्रोतों के जरिए बाकी बचे परिवारों को कवर करने की योजना बनाई है। गुजरात में सूरत के पास स्थित काकरापार परमाणु ऊर्जा संयंत्र तीन सामान्य परिचालन की स्थिति में आ गया है। इस उपलब्धि पर उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने देश के परमाणु कार्यक्रम में लगे वैज्ञानिकों को बधाई दी। उन्होंने ट्वीट किया है कि काकरापार संयंत्र की तीसरी यूनिट में भारत का पहला स्वदेशी 700 megawatt pressurised heavy water reactor critical हो गया है। इसके साथ ही भारत ने एक बार फिर स्वदेशी तकनीकी क्षमताओं को प्रमाणित कर दिया है। उन्होंने वैज्ञानिकों को भावी सफलताओं के लिए शुभकामनाएं भी दी हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी परियोजना से जुड़े वैज्ञानिकों को बधाई दी है। उन्होंने ट्वीट किया कि देश में ही डिजाइन किया गया ये रिएक्टर मेक इन इंडिया का गौरवपूर्ण उदाहरण है और इसके साथ ही ये इस तरह की अनगिनत भावी उपलब्धियों में निश्चित तौर पर अग्रणी है। न्यूक्लियर पावर कॉरपोरेशन के इस प्लांट के निर्माण की शुरुआत नवंबर 2010 में हुई थी। प्रेशराइज्ड हैवी वाटर रिएक्टर वाले इस प्लांट की क्षमता 700 मेगावाट इलेक्ट्रिक है। इतने ही क्षमता वाले प्लांट की चौथी इकाई का निर्माण कार्य प्रगति पर है। उम्मीद है कि इसे जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा।
राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू ने सदन के नवनिर्वाचित सदस्यों को कानून निर्माताओं के रूप में अपने कर्तव्यों का निर्वहन करते हुए सदन के नियमों और प्रक्रियाओं को बनाए रखने का आग्रह किया। सभापति ने नवनिर्वाचितों से कहा कि वे किसी अल्पकालिक लाभ के लिए सदन की कार्यवाही को बाधित करने से बचें और शीर्ष विधायिका की प्रतिष्ठा और सम्मान को बढ़ाने की दिशा में अपनी जिम्मेदारी के प्रति सचेत रहें।
Welcome you all for this solemn occasion of taking oath or affirmation.
Rajya Sabha के सभापति एम वेंकैया Naidu ने नवनिर्वाचित सांसदों से कहा कि सदन के भीतर और बाहर उनका आचरण संयमित होना चाहिए, जिससे उच्च सदन की गरिमा में वृद्धि हो।
Through your term as member of the Rajya Sabha has commenced as per the choice and also the regular minor elections, the bypolls to the 61 vacancies of 20 states resulted in the return election experienced.
सभापति ने कहा कि सदस्यों को अपने दिन भर के कामकाज और व्यवहार का नैतिक मूल्यांकन करने के लिए आत्मनिरीक्षण और आत्ममंथन करना चाहिए।
Ensuring rule of law is the spirit of our law of the land. It shall begin with your compliance with the rules and procedure of this house. One talisman that I would like to suggest to you is, when the house is in session, at the end of each sitting and before you take to sleep, just ask one question to yourself, that being, if you have furthered the cause of this institution or acted to the contrary.
सभापति ने सदस्यों से सदन की कार्यवाही बाधित करने से बचने का भी आग्रह किया।
You have been chosen as the lawmakers of the nation. While doing so, you should ensure that your conduct in the house is in conformity with the rules and procedure of this house, and your conduct outside is line, in line with ethic norms. Don't fall prey to the temptation of disrupting the proceedings of the house for short-term gains, and instead be conscious of your noble responsibility towards enhancing the standing of the apex legislature in public esteem.
सभापति ने कहा कि शपथ ग्रहण कार्यक्रम को पहले कोरोना स्थिति के चलते लागू किए गए प्रतिबंधों की वजह से स्थगित कर दिया गया था और बाद में प्रतिबंधों में ढील दिए जाने के बाद भी कई नवनिर्वाचित सांसदों ने यात्राओं को लेकर चिंता जताई थी, लेकिन अब सदस्य समितियों की बैठकें फिर से शुरू हो गई हैं।
12 sitting members of the Rajya Sabha have been re-elected, including Sri Sharad Pawar ji, Digvijay Singh, Sri Bhuvanesh Kalita, Sri Premchand Gupta, Sri Harivansh ji, Sri Ramdas Athawale ji, Sri Biswajit Daimary, who are taking oath as per the choice given.
सभापति ने ये भी कहा कि शपथ ग्रहण कार्यक्रम की योजना इसलिए बनाई गई ताकि समितियों की बैठकों और मानसून सत्र में नवनिर्वाचित सदस्यों की भागीदारी सुनिश्चित की जा सके। सभापति ने कहा कि नवनिर्वाचित सदस्यों को जल्द ही विभिन्न समितियों के लिए नामित किया जाएगा।
Oath taking has been organized to enable the newly elected members to participate in the committee's meetings, which are underway at once and in the monsoon session which is to follow. I hope to nominate all of you in different committees in a day or two, as per the choice given by you and also by your parties.
सभापति ने बताया कि उच्च सदन ने इस साल मई में अपने अड़सठ वर्ष पूरे कर लिए हैं और इस दौरान नीति निर्धारण और कानून निर्माण की दिशा में राज्यसभा ने अहम भूमिका निभाई है। उन्होंने कहा, कानून बनाने को लेकर लोकसभा में लिए गए फैसलों से अलग मत होने के बावजूद उच्च सदन की इस प्रक्रिया में रचनात्मक भागीदारी रही है। अरविंद कुमार सिंह के साथ कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.
राज्यसभा के लिए नवनिर्वाचित इकसठ सांसदों में से 45 ने कल उच्च सदन की सदस्यता ग्रहण कर ली। सभापति एम वेंकैया नायडू ने नए सदस्यों को सदन के चैम्बर में शपथ दिलाई। ये पहला मौका था जब संसद का सत्र नहीं होने के बावजूद नवनिर्वाचित सदस्यों को सदन के भीतर शपथ ग्रहण कराई गई। कोरोना संक्रमण की स्थिति के मद्देनजर सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा ख्याल रखते हुए ये आयोजन किया गया। शपथ ग्रहण के बाद राज्यसभा के नवनिर्वाचित सांसदों ने Rajya Sabha TV से खास बातचीत की।
रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। ऐसे में निश्चित रूप से राजस्थान के विकास के लिए, चहुमुखी विकास के लिए हम लोग पुरजोर तरीके से सदन में अपनी बात को रखेंगे।
मैं किसान का बेटा हूँ तो किसान भाइयों के लिए भी चिंतित हूँ। खेती को लाभ का धंधा बनाने के लिए प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने कहा है, उसी दिशा में मैं भी निमाड़ और नर्मदा घाटी में और मध्य प्रदेश में और देश में जहाँ भी अवसर मिलेगा काम करूँगा।
अब राज्यसभा में ये जिम्मेदारी मिली है तो मैं, मेरा प्रयास रहेगा कि न सिर्फ रोहतक लोकसभा क्षेत्र, पूरे हरियाणा प्रदेश के लोगों की हकों की लड़ाई लड़ी लड़ी जाए, किसान की लड़ाई लड़ी जाए।
मुझे जो पार्टी ने जवाबदारी दिया है वो मैं जवाबदारी पूरा करूँगा। मैं मेरा एरिया जो मराठवाड़ा है तो मराठवाड़ा का विकास कैसा हो जाएगा उसलिए मैं विशेष प्रयत्न करूँगा।
तो मैं पूरे भारत के लिए मैं काम करता रहूँगा, गरीबों के लिए काम करता रहूँगा।
कर्नाटक का ये बेसिकली फार्मर बहुत है उधर, और टोटल किसानों लोगों के लिए हमारा प्राइम मिनिस्टर आदाई दुगुन का एक योजना बनाए। ये योजना के बारे में हम प्रयास कर रहा हूँ आने वाले दिनों के में।
राज्यसभा के लिए देश के अलग-अलग राज्यों से चुनकर आए बीजेपी के नवनिर्वाचित सांसदों ने शपथ ग्रहण के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। ये मुलाकात प्रधानमंत्री आवास पर हुई। इस दौरान बीजेपी के सत्रह नवनिर्वाचित सांसद मौजूद रहे। प्रधानमंत्री ने उम्मीद जताई कि बीजेपी सांसदों का ये विविध समूह संसदीय कार्यवाही में निश्चित रूप से प्रभावी योगदान देगा। नवनिर्वाचित सांसदों से प्रधानमंत्री ने कहा कि वे नवीनतम नीतिगत मुद्दों से खुद को जोड़ें और जनहित से जुड़े मुद्दों पर संसद के भीतर और बाहर प्रभावी योगदान दें। प्रधानमंत्री ने नवनिर्वाचित सांसदों को लोगों के साथ जुड़ाव बनाए रखने और सोशल मीडिया समेत नवीन तकनीक का इस्तेमाल बढ़ाने पर भी जोर दिया। प्रधानमंत्री ने सांसदों को संसदीय परंपरा का पालन करने और सदन में मौजूद रहने के लिए भी कहा। मलयालम लेखक, पत्रकार और केरल से राज्यसभा सदस्य रहे एमपी वीरेंद्र कुमार को उनकी जयंती पर कल बड़ी हस्तियों ने याद किया। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने पूर्व राज्यसभा सांसद एमपी वीरेंद्र कुमार की चौरासवीं जयंती पर अपनी श्रद्धांजलि अर्पित की। दिवंगत सांसद और लेखक एमपी वीरेंद्र कुमार को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए उपराष्ट्रपति और राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू ने कहा कि वीरेंद्र कुमार जी ने सदन में एक प्रभावी सांसद के तौर पर अपनी पहचान बनाई। वे बहुआयामी व्यक्ति थे। सभापति ने एमपी वीरेंद्र कुमार के सामाजिक, राजनीतिक योगदान की चर्चा करते हुए कहा कि उन्होंने हमेशा गरीबों और वंचितों के लिए काम किया। कर्मचारियों के हितों के लिए भी उन्होंने हमेशा संघर्ष किया।
Sri Virendra Kumar was a multifaceted personality, a politician, a prolific writer, an environmentalist, and an accomplished journalist. For protection of environment, as just now Jairam has said, he has resigned from his ministership.
उपराष्ट्रपति ने कहा कि यही नहीं, भ्रष्टाचार के खिलाफ भी वो हमेशा लड़े। उन्होंने कहा कि उनके विचार और कार्यों ने जनमानस पर अपनी गहरी छाप छोड़ी है। उपराष्ट्रपति ने कहा कि कोविड 19 की वजह से मीडिया क्षेत्र को आर्थिक संकट का सामना करना पड़ रहा है।
It is in such times that we need to draw inspiration from the likes of Sri Virendra Kumar and adopt a more empathetic attitude our fellow citizens towards their welfare. The media industry too was badly hit by the pandemic, and I understand that several media houses are facing COVID-induced financial strain, and it's naturally having its own effect on the salaries and welfare and livelihood of many of our journalist friends. I am told that there has also been layoffs. I appeal to everyone to treat their employees with empathy, not mere sympathy, and care and stand with them during these difficult times.
MP Virendra Kumar ने कई किताबें लिखीं। वो उन्नीस सौ सतासी में केरल विधानसभा के लिए निर्वाचित हुए थे। मार्च 2018 में वो केरल से राज्यसभा के लिए निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में निर्वाचित हुए थे। इसी साल 28 मई को एमपी वीरेंद्र कुमार का निधन हो गया। Bureau report, Rajya Sabha TV. और इसी के साथ फिलहाल यहाँ पे रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। आप देखते रहिए Rajya Sabha TV.
प्रयासों से देश में स्वस्थ हो चुके कोरोना मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। साथ ही सक्रिय और स्वस्थ मरीजों के बीच का जो अंतर है वो भी लगातार बढ़ रहा है। बुधवार को जारी आंकड़ों में एक दिन में अट्ठाईस हजार चार सौ बहत्तर कोरोना मरीजों के ठीक होने का अब तक का सबसे ऊंचा आंकड़ा दर्ज किया गया। अब तक साढ़े सात लाख से अधिक कोविड मरीज स्वस्थ हो चुके हैं और रिकवरी दर तिरसठ प्रतिशत के पार पहुंच गया है। दिल्ली में कल कोरोना वायरस के एक हज़ार दो सौ सत्ताईस नए मामले सामने आए हैं और इसी के साथ कल संक्रमितों की जो संख्या है वो एक लाख छब्बीस हजार तीन सौ तेईस हो गई। मंगलवार को एक हज़ार पाँच सौ बत्तीस लोगों को डिस्चार्ज किया गया। दिल्ली में अब तक कुल एक लाख सात हजार छह सौ पचास लोग स्वस्थ हो चुके हैं। कोरोना संकट के बीच दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने घोषणा की है कि अब राज्य में हर महीने सीरो सर्वे होगा। इधर महाराष्ट्र में बीते 24 घंटे में कोरोना के दस हजार पाँच सौ छिहत्तर नए मामले सामने आए हैं। महाराष्ट्र में संक्रमितों का आंकड़ा बढ़कर तीन लाख सैंतीस हजार छह सौ सात पहुंच गया है। मुंबई में कल एक हजार तीन सौ दस नए मामले सामने आए और संक्रमितों का आंकड़ा बढ़कर एक लाख चार हजार छह सौ सड़सठ पहुंच गया है। मणिपुर में एक बार फिर लॉकडाउन लगा दिया गया है। राज्य में चौदह दिनों तक पूरी तरह से लॉकडाउन होगा। ये लॉकडाउन आज दोपहर दो बजे से लागू होगा। वहीं पश्चिम बंगाल सरकार ने इस महीने तीन दिन के लॉकडाउन का ऐलान किया है। मध्य प्रदेश सरकार ने कोविड नाइन्टीन की वजह से भोपाल को फिर से लॉक करने का फैसला किया है। चौबीस जुलाई को रात आठ बजे से भोपाल में कंप्लीट लॉकडाउन लागू हो जाएगा। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान दिल्ली ने बुधवार नेशनल क्लिनिकल ग्रैंड राउंड्स का पहला इंटरैक्टिव सत्र आयोजित किया। इसका नेतृत्व एम्स के निदेशक डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने किया। इस खास पहल का मकसद कोविड नाइन्टीन के इलाज और आगे की तैयारियों को और ज्यादा मजबूत करना था। इस ऑनलाइन सत्र में मेडिकल कॉलेज के डॉक्टरों के अलावा देश विदेश के डॉक्टरों ने शिरकत की। वहीं कोविड नाइन्टीन के खिलाफ जंग में एम्स नागपुर ने भी अहम भूमिका निभाई है। एक अहम खबर वहां से है जहां पे आईआईटी जोधपुर और भारतीय सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान नागपुर की मदद से स्मार्ट रिस्ट बैंड तैयार किया गया है, जो कि कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव और संदिग्ध रोगियों की ट्रैकिंग में मददगार साबित होगा। और इसी कड़ी में सिंगापुर के टेमासेक फाउंडेशन भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय को अत्याधुनिक ऑक्सीजन कंसंट्रेटर उपलब्ध कराएगा। फाउंडेशन द्वारा कुल बीस हजार ऑक्सीजन कंसंट्रेटर उपलब्ध कराए जाएंगे। केंद्रीय स्वास्थ्य राज्य मंत्री अश्विनी चौबे ने बुधवार को चार हजार चार सौ पचहत्तर ऑक्सीजन कंसंट्रेटर की पहली खेप प्राप्त की। इन उपकरणों को कोविड नाइन्टीन के मध्यम मामलों के इलाज में उपयोग किया जाएगा। आपको बता दें, फिलहाल राज्य और संघ शासित प्रदेशों को ये उपलब्ध कराया जाएगा।
Subhash Chandra Bose National Centre for Basic Sciences Kolkata ने ऐसा मास्क विकसित किया है जो कि सांस लेने के लिहाज से पहले से मौजूद मास्क से बेहतर होगा। इस मास्क में वॉल्व और फिल्टर भी लगा है जो कि सांस लेने के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड और नमी जैसी दिक्कतों से भी बचाता है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को ये उम्मीद है कि वो इस साल अक्टूबर नवंबर तक कोविड 19 का टीका बना लेगी। कंपनी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी अदर पूनावाला ने बुधवार को ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक कर ये जानकारी दी। उन्होंने कहा कि भारत में अगले चरण का परीक्षण अगस्त के मध्य में शुरू हो सकता है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के दूसरे चरण के तहत राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों ने अब तक कुल उन्नीस दशमलव तीन दो लाख मीट्रिक टन खाद्यान्न उठाया है। एक जुलाई से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना का दूसरा चरण शुरू हो चुका है, जो कि नवंबर तक जारी रहेगा। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज नई दिल्ली में वृक्षारोपण अभियान का शुभारंभ करेंगे। इस मौके पर केंद्रीय कोयला और खान मंत्री प्रहलाद जोशी भी मौजूद रहेंगे। इस दौरान गृह मंत्री छह इको पार्क और पर्यटन स्थलों का उद्घाटन और शिलान्यास करेंगे। यह आयोजन कोयला लिग्नाइट के भंडार वाले 10 राज्यों के 38 जिलों में फैले 130 से भी अधिक स्थानों पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगा। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के पास मई महीने के अंत तक पंजीकृत अंशधारकों की संख्या में शुद्ध रूप से तीन दशमलव एक आठ लाख की वृद्धि हुई, जो कि अप्रैल की तुलना में तीन गुना से भी ज्यादा है। ये दौर कोरोना वायरस संक्रमण की रोकथाम के लिए लागू सार्वजनिक पाबंदियों का था, जिसमें अब ढील दी जा रही है। कर्मचारी राज्य बीमा निगम की सूचित किया है कि प्रवासी श्रमिकों को उनके स्थान पर ही चिकित्सा लाभ सुविधा प्रदान किया जा रहा है। और अब बात खास शख्सियत की। महान स्वतंत्रता सेनानी और समाज सुधारक लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक की आज जयंती है। महाराष्ट्र के रत्नागिरी में 23 जुलाई 1856 को जन्मे तिलक ने स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है का नारा दिया था। उन्होंने इंडियन होम रूल लीग की स्थापना की और इसके अध्यक्ष रहे। तिलक अपने क्रांतिकारी विचारों के लिए भी जाने जाते थे। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए कहा कि धर्म और व्यवहारिक जीवन अलग नहीं है। संन्यास लेना जीवन का परित्याग करना नहीं है। असली भावना सिर्फ अपने लिए काम करने के बजाय देश को अपना परिवार मानकर मिलजुल कर काम करना है। इसके बाद का कदम मानवता की सेवा करना है और अगला कदम ईश्वर की सेवा करना है। महान क्रांतिकारी चंद्रशेखर आजाद की भी आज जयंती है। इस मौके पर देश उनके बलिदान को याद कर रहा है। 17 साल की उम्र में चंद्रशेखर आजाद क्रांतिकारी दल हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन में शामिल हो गए। सैंडर्स वर्ग सेंट्रल असेंबली में भगत सिंह द्वारा बम फेंकना, वायसराय को ट्रेन बम से उड़ाने की चेष्टा, सबके नेता वही थे। इससे पूर्व उन्होंने प्रसिद्ध काकोरी कांड में सक्रिय हिस्सा लिया और पुलिस की आंखों में धूल झोंक कर फरार हो गए। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने चंद्रशेखर आजाद को उनकी जयंती पर श्रद्धा सुमन अर्पित करते हुए कहा है कि किसी भी आंदोलन की सफलता के लिए आवश्यक है कि वो युवा आकांक्षाओं और अपेक्षाओं को प्रतिबिंबित करे। चंद्रशेखर आजाद जैसे राष्ट्रवादी नायकों ने आजादी के आंदोलन को युवाओं की आकांक्षाओं से जोड़ा और युवाओं के लिए आदर्श स्थापित किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी देश के वीर सपूत लोकमान्य गंगाधर तिलक और चंद्रशेखर आजाद को उनकी जन्म जयंती पर नमन किया। उन्होंने ट्वीट करके कहा कि भारत मां के दो वीर सपूत लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक और चंद्रशेखर आजाद को उनकी जन्म जयंती पर शत शत नमन। तो ये थी अब तक की तमाम बड़ी और अहम खबरें। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Rajya Sabha TV. नमस्कार।